फिर से आ गए हैं दादर सिवाजी पार्क यानि की चैत्र भूमी तो आज मेरे पास डेबे वाली घड़ी हैं बाई तो दो तिन घड़ी हैं जो की बागी की बाईग में हैं एक हाथ में लेके रखाऊं तो चलते हैं लोगों के पास करते हैं कुछ अच्छे-च्छे मतलब क्य और लेते हैं फणी-फणी आंसर हाई आपको ना प्रणाली उल्वति लावन्या किर्थी किर्थी कोलेज ओले किर्थी क्या बात करता है यां तो चलिए दो से तिन कोश्टन्स हैं मेरे पास अगर आंसर आया सही तो यह वाज गिप्त कर दूंगा ठीक है फर्स्ट कोश्चन मेरा यह है वह कौन सी सिटी है जहां पर सिफ पढ़ाई होती है और वाकी कुछ नहीं होता है मतलब घर दुवार बजार हो गए रहा मेला हाट कुछ भी नहीं सिफ पढ़ाई होती है वह कौन सी सिटी है सिफ पढ़ाई है यूनिवर्सिटी तो गोड़ मैंने कॉश्चन मेरा पहले आप सुन्दों वह क्या चीज है अपने इंडिया में बाइन है पर लोग बहुत हस खेल के वह चीज यूज करते हैं अब यूज करते हैं तो भी इंडिये में बैन होगी है नहीं मतलब माउज मस्ती से यूज करते हैं उसको क्या चीज है अब आपके क्या बोला पर संसी वह भी सकता नहीं अब कोशम नहीं रियाल्टी है वह कौन सी चुड़ैल है जो कि हर घर में पाई जाती है अरी दिवा ये गड़ बड़े बाबाबा अ अब आपको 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 जो कां सी चुड़ैल है जो कि हर गड़ में पाई जाती है इसको बतादी है बीवी ओ माई गौड बीवी तो नहीं है यार अच्य वो क्या चीज़ जोकि उपर जाता है नीचे भी आता है ए चीज मतलब उपर जाता है नीचे भी आता है मतलब उसका एक टाइम फिक्स है जो कि उपर मिया का निचे भी आता है एरोटी हेरोफ्लेन वो तो कभी भी आता कभी भी जाता है उपर वो नहीं है तो शुड़े लोला बता ही अब आप भी बता है अब हुशे में आप लोगों को पता है तो प्लीज कमेंट करके बता सकते हैं यार ताकि नोगों मालूम पढ़ना जाए वह वह से चुड़ेल है प्लस एक दो कोश्चन से जो और रह गए हैं उनका भी आंसर अगा आप लोगों को पता है सही परेक्ट आंसर तो प्लीज कॉमेंट करके बता सकते हैं यह रही आपके वाज़ आपने एक क्वेश्चन का आंसर सही दिया किया जादालोगों लाइक से एंसर्शाय करने के लिए बोलो जाइक से एंसर्ष्ट रॉमेस नहां किया यह दो हम मेरे गले मेंगे तो मुझा जिंदा लगता है अगर मैं उसमें गिया हुआ कि पानी क्या बार दान 500 प्रोशन 3 से 4 अच्छा लेकिन एक का 120 तो मिलना जेहां मिलेगा हैंडेगा हैंडेट में पक्का प्रॉमिस करें हैंडेट में आप लोग भी देख रहे हैं हैंडेट में कितने बार को हम थाई को मानिस कर से होंगे एक ही बार उसका नाइटीफ़ हो रहेगा है पढ़ात है वह काम सा आर्ट है जो की मतलब सबको आथी लगती हो है सब को अच्छी लगते हैं सबको पता नहीं दिमार्ट को सब मेसा अगाता है टीन पॉस्टन्स किया तीनो पास हो गहें गर्स अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो पिल लाइक सेरें सब्सक्राइब जो करें